जो भी कंटेंट आपको copy करना है उसको आप यहां से सिलेक्ट कर लीजिए। ये देखो हमारे पास कॉपी होके आ चुका है। दोस्तों, आज से चार पांच साल पहले लोग यही समझते थे कि YouTube केवल एंटरटेनमेंट का ही एक जरिया है, लेकिन अगर आज की बात की जाए तो यह बिल्कुल बदल चुका है। आज YouTube पर इतना इंफॉर्मेटिव और एजुकेशनल कंटेंट है जो आपको शायद ही कहीं और मिले। आज YouTube पर हर एक कंटेंट के ऊपर आपको कोई ना कोई वीडियो जरूर मिल जाएगा। बहुत सारे लोग तो YouTube पर ऑनलाइन क्लासें तक लेते हैं और क्लासों के साथ साथ अपनी नोटबुक साथ लेकर के उसमें नोट्स भी तैयार करते हैं, जिससे उनका ज्यादातर जो समय है वह नोट्स तैयार करने के अंदर ही निकल जाता है। इसलिए आज का ये वीडियो मैं उन्हीं साथियों के लिए लेकर आया हूं जो online class के साथ साथ अपने नोट्स भी तैयार करते हैं। आज के इस video में मैं आपको बताऊंगा कि YouTube के नोट्स को MS Word में कैसे कॉपी पेस्ट किया जाता है। तो चलिए फटाफट बिना टाइम वेस्ट किए आज का वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो चलिए साथियों, सबसे पहले हम कहां चलते हैं, हमारे वेब ब्राउजर पेज को ओपन करते हैं। ये देखो मैंने गूगल क्रोम को ओपन कर लिया। ओपन करने के बाद देखो मैंने यहाँ पे एक क्लास स्टार्ट कर रखी है, जिसके अंदर देखो मेरे पास क्या है, एक क्वेश्चन लिखा हुआ है कंप्यूटर के ऊपर, और मैं इस क्वेश्चन को अगर कॉपी में लिखना स्टार्ट करूं तो मेरा एक से दो मिनट तो कंफर्म चला जाएगा। अब मुझे इसको क्या करना है, copy करना है। तो copy करने के लिए मैं क्या करूंगा, सबसे पहले ये देखो एक हमने ब्लैंक टैब खोल लिया है। इस टैब के अंदर क्या करेंगे, या तो आपके पास एक्सटेंशन का अगर यहाँ पे कोई शॉर्टकट बना हुआ है तो आप उससे ओपन कर सकते हो, अगर नहीं बना हुआ है तो यहाँ पे आप टाइप करो क्या, Chrome web store, C R O M E. ये देखो आ गया हमारे पास सेकंड नंबर पे क्रोम वेब स्टोर एक्सटेंशन। इसके ऊपर हमने किया और यहां से हमने इसको क्या कर दिया, ओके कर दिया। ये देखो सबसे पहला हमारा क्रोम वेब स्टोर है, उसको हम ओपन कर लेते हैं। देखो ओपन हो रहा है। अब यहाँ पे देखो सर्च लिखा हुआ है जो, यहाँ पे हम क्या करते हैं, क्लिक करते हैं और यहाँ पे क्या टाइप करेंगे, Quixy tool box, Q U I X Y T W L tool box B O X. ये देखो Quixy Toolbox लिखते ही देखो नीचे आ चुका हमारा Quixy Toolbox. इसके ऊपर हमने किया और ये देखो एंटर की प्रेस की। प्रेस करते ही ये देखो कुछ इस तरीके का इंटरफेस आपके सामने आएगा जो कि आपको अलग-अलग भाषाओं के अंदर काम करने की फैसिलिटी प्रोवाइड करेगा। और ये क्या है, एक OCR file है हमारे पास। इसको हमने क्या किया, यहाँ से क्लिक किया। क्लिक करते ही देखो हमारे पास क्या है, नेक्स्ट पेज खुल गया है, जहां पे देखो क्या लिखा हुआ है, ऐड टू क्रोम। मतलब हमें जो ये एक्सटेंशन है इसको यहाँ पे क्रोम के अंदर ऊपर ऐड करवाना है। तो यहाँ पे मैं क्या करता हूँ, ऐड टू क्रोम के ऊपर कर देता हूँ। ये देखो क्या कर रहा है, ऐड एक्सटेंशन, कि आपको एक्सटेंशन ऐड करना है। ये देखो इस तरीके का साइन हमें यहाँ पे दिखाई देगा। फिर तो हम क्या करते हैं, इसको यहां से ऐड कर देते हैं। ये देखो ये ऐड हो जाएगा। देखो कुछ एक सेकंड्स के अंदर ही ऐड हो जाएगा। ये देखो ऐड हो चुका हमारा, यहाँ पे शो कर रहा है। इसको मैंने यहाँ से क्लोज कर दिया है। देखो अब ये देखो हमारे पास ये एक क्लास है जो YouTube पे चल रही है। इसके अंदर हमें क्या करना है, इसको एक बार जहां से भी आपको copy करना है टेक्स्ट को, वहां पे वीडियो को क्या कर दो, पॉज कर दो एक बार। आप पॉज करने के बाद में कहां जाओ, ऊपर आओ, यहाँ पे एक्सटेंशन के अंदर आओ और यहाँ पे क्लिक करने के बाद देखो ये रहा हमारा Quixy Toolbox. इसके ऊपर हमने क्या किया, क्लिक किया। क्लिक करते ही हमसे क्या करा है, चूज लैंग्वेज टू एक्सट्रैक्ट।
मतलब आपका जो टेक्स्ट है उसको आपको किस लैंग्वेज में एक्सट्रैक्ट करना है। तो हमारा टेक्स्ट कौन सी लैंग्वेज में है, hindi लैंग्वेज के अंदर है। तो हम यहाँ से क्या करते हैं, लैंग्वेज सेलेक्ट कर लेते हैं, हमारी कौन सी, hindi. ये देखो इंग्लिश है, hindi है, फ्रेंच है, चाइनीज है, और भी आपको देखो बहुत सारी लैंग्वेज है नीचे, जो भी आपको चाहिए वो आप यहाँ से चूज कर सकते हो। हम क्या करते हैं, हम hindi को यहाँ से सिलेक्ट कर देते हैं। सिलेक्ट कर दिया। अब हमें क्या करना है, ये कह रहा है कि जो एरिया आपको कॉपी करना उसको क्या करो, सिलेक्ट करो। तो यहां से हम क्या करते हैं, इसके ऊपर क्लिक करते हैं और क्लिक करते हैं, ये देखो कुछ इस तरीके का इंटरफेस लेके आया है जो कि हमारा स्क्रीनशॉट में होता है। तो हम इसको यहां से देखो जो एरिया में चाहिए उसको सेलेक्ट कर लेते हैं। यहां से माउस रखा और माउस की लेफ्ट की को प्रेस की और ये देखो इसको हम यहां से सेलेक्ट कर लिया। ये जैसे देखो हमें यहां तक जैसे हमें करना था हमने कर लिया। अभी देखो प्रोसेसिंग स्टार्ट हो चुकी। ये कुछ एक सेकंड्स की प्रोसेसिंग होती है जो दो या तीन सेकंड के अंदर कंप्लीट हो जाती है। ये देखो लोकल एरिया नेटवर्क में निम्न में से किस मद का प्रयोग नहीं किया जाता, इंटरफेस कार्ड, कंप्यूटर मॉडेम। ये देखो बिल्कुल एज it is ये यहां से कॉपी करके लाया है। अब यहां से मैं क्या करता हूं, इसको कॉपी कर लेता हूं और कॉपी करने के बाद क्या करते हैं, यहां से नीचे से हमारे MS Word के पेज को ओपन कर लेते हैं। ये देखो हमारा पेज ओपन हो रहा है। यहां से हम इसको क्लोज कर देते हैं और ब्लैंक पेज को ओपन कर लेते हैं। अब ओपन करने के बाद यहाँ पे क्या करते हैं, इसको पेस्ट कर देते हैं। या तो माउस से करो या फिर कंट्रोल we के द्वारा कीबोर्ड से भी कर सकते हो। ये देखो हमारा कॉपी होके आ चुका बिल्कुल। आप चाहो तो इसकी साइज वगैरह को अपने हिसाब से एडजस्ट कर सकते हो। ये देखो आप यहाँ से इसको जैसे चाहो आप एडजस्ट कर सकते हो। ये जो हमारा टेक्स्ट है पूरा यूनिकोड के अंदर आया है। अगर आपको श्रुति देव के अंदर चाहिए तो उसके अंदर भी आप ऑनलाइन इसको कन्वर्ट करवा सकते हो। तो जो साथी online class lete hain मेरे अकॉर्डिंग उन साथियों की यह video काफी हेल्प करने वाला है। चलिए दोस्तों जल्द मिलते हैं, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत।